नमस्कार दोस्तों, बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल जोतिस भासकर में आज हम सभी नामकरण के बारे में सीखेंगे कुंदली में नामकरण किस प्रकार से किया जाता है? बच्चे के रासी नाम क्या मिर्धारण किस प्रकार किया जाता है नामकरण का गणित किस प्रकार किया जाता है उसे आज हम सबी सीखेंगे आईए जान लेते हैं सबसे पहले नामकरण के नियम को आपको नामकरण के गणित करने में दो चीजों के जरूरत होती है भयात और बभोग यदि आपने बभयात बभोग वाला वीडियो नहीं देखा है तो पहले उसे देख लीजिए आपको यदि अभी नय हैं आप हमारे चैनल पे आया हैं तो प्लीज पहले वाली वीडियो देख लीजिए तभी आपको ये चीज़े समझ में आएंगी नहीं तो आप यदि पहले के गणित भयात लोग विष्टकाल आदी नहीं जानते हैं तो आपको ये चीजे समझ में नहीं आएंगी यदि आपने पहले के वीडियो देख लिया है तो आईए नामकरण संस्कार के बारे में सीख लेते हैं नामकरण के गडिन करना सीख लेते हैं भभोग में चार का भाग देने पर जो सेस आए उसमें साथ का गुणा करके भभोग के पल को जोड़ कर योगफल में फिर चार का भाग देने पर जो सेस आए उसमें साथ का गुणा कर चार से भाग देकर तीनों भागों में जो भागफल आया उसे एक जगा लिख कर नीचे उदारण में जिस तरह से लिखा आए समझ में नहीं आये होंगी उपर उपर जा रही होंगी आईए उदाहरण देख लेते हैं उदाहरण से समझ लेते हैं तब बाते स्पष्ट हो जाएंगी उदाहरण स्वरूप हम यहां भयात और भभोग ले लिए हैं और यहां पर जो आपका भयात भभोग होगा आपकी कुं तो अब हमें सबसे पहले करना क्या है कि भभोग में चार का भाग देना है जैसा कि देख रहे हैं आप भभोग है 60 घटी 10 पल इसमें 4 का भाग देना है तो 4 से भाग देंगे तो 4 एकम 4 बच गया 2 उबर से सुन्ने उत्रा 20 हो गया चार पच्चे 20 कट गया अब जो यहां सेस आएगा उसमें 60 से गुणा कर देंगे नियमा नुसार नियम के नुसार हम इस सुन्ने में जो सेस आएगा यहां पर उसमें 60 का गुणा करेंगे साथ से जब सेस में गुणा किये तो सुनने हुआ और इसमें जो यहां पल होगा जैसे कि साथ के बाद जो यहां जो दस पल है यहां पर जो पला में होगा पल में प्राप्त होगा उसे यहां पर जोड़ देंगे यानि कि 6 में 60 से गुणा करेंगे जितना आएगा उसमें इस पल को जोड़ देंगे तो यह पल 10 है तो इसको यहाँपर जोड़ देते हैं तो हमें सुन्णे में 10 जोड़ने पर 10 प्राप्त हुआ अब इस 10 में फिर 4 से हम भाग देंगे तो दस में चार का जब भाग देंगे तो दो बार में जाएगा आठ यहाँ पर दस में से आठ को बटाएंगे दो बचेगा अब इस दो में साठ का गुणा करेंगे नियम के अनुसार तो हो जाएगा 120 फिर इस 120 में चार का भाग देंगे जब हम चार से भाग देंगे चुट या 12, 12 से कट जाएगा, उपर से उतरेगा सुन्ने, अब यहां सुन्ने आपने भाग पढ़ा होगा, अब यदि भाग करना जानते होंगे, तो आपको मालम होगा कि यदि कोई संख्या उपर से उतरता है, और वह यहां भाज से नहीं कटता, तो भागफल में एक सुन्ने अब आपको क्या करना है, कि यहां पर तीनो भागों में जो भागफल आया है, उसे लिख लेना है, जैसे पहले भाग में 15 भागफल आया है, दूसरे भाग में 2 भागफल आया है, और तीसरे भाग में 30 आया है, यह नहीं कि हम 15, 2, 30 को जो तीनो भागों का भागफल होगा, उसे हम यहां लिख लेंगे तो पहले हम जाच लेते हैं कि या जो 15-2-30 हमारा भाग पलाया है या भाग सही तो है तो उसे जाचने के लिए हम 15-2-30 को इस प्रकार से लिख लेंगे और इसके नीचे 15-2-30, 15-2-30 इस तरह से 4 भार लिख लेंगे ठीक अब इनको हम जोड़ देंगे तो जोड़ने से हमें भभोग प्राप्त हो जाएगा यदि तो यहाँ भाग हमारा सही है तो आईए जोड़ कर देख लेते हैं 30, 30, 60, 30, 90 और 34 के 120 हुआ अब क्या है कि 60 से अधिक हो गया यानि कि यहाँ घटी पल वीपल में है तो 120 वीपल बराबर होता है दो पल ठीक तो यहाँ दो पल इधर पल में आकर जोड़ जाएगा ठीक तो दो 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 दोनी के 4 दोती हैं 6, 24 के 8 यहाँ आठ पल हुआ और इधर वीपल वाला जो कनवर्ट पल में वह दो यानि कि 2, 24 के 8 और इधर का 2, 10 यानि यहाँ दस पल हो गया ठीक अब यहाँ घटी है तो 15, 15 दोनी के 30, 15, 30 यहाँ पैतालिस, 15, 24 के 60 यानि कि यहाँ 60 हो गया तो यहाँ 60 घटी, 10 पल, 0 वीपल आया है अब देख लेते हैं क्या हमारा भभोग जो है वहाँ 60 घटी, 10 पल है आये उपर देख लेते हैं जी हाँ बिल्कूल हमारा भभोग 60 घटी, 10 पल है यानि कि हमारा यह भाग सभी है अब आये नामकरण निकालना देख लेते हैं अब हमें करना क्या है कि यह जो 15, 2, 30, 3 तीनों भागों का भागफल प्राप्त हुआ उसे यहाँ पर कहें तो इस 15, 2, 30 में 15, 2, 30 को जोड़ के यहाँ पर लिख देंगे ठीक तो इस 30 में 30 को जोड़े तो 60 हो गया, 60 वीपल यानि की एक पल तो यह एक पल इधर आ जाएगा, अब इस 2 में 2 को जोड़े तो 2, 2, 4 और इधर का 1, 5 हो गया तो यह 5 लिख दिए, अब इस 15 में 15 को जोड़े 15, 2, 30 हो गया, ठीक, अब यहाँ जो 30, 5, 0 आएगा, इसमें भी हम 15, 2, 30 को जोड़ेंगे, ठीक, तो इसमें जोड़े हम जब 35 सुन्य में 15, 2, 30 को जोड़ेंगे, तो 30 में सुन्य जोड़ेगा 30, और यहाँ 5 में 2 जोड़ेगा 7, और यहाँ 30 में 15 जोड़ेगा 45, अब यहां तीसरे स्टेप में 45, 7, 30 आया इसमें भी इस 45, 7, 30 में भी हम 15, 2, 30 को जोड़ेंगे तो इसमें जोड़ेते हैं 30 और 30, 60 हुआ यानि कि 60 वीपल बराबर एक पल होता है तो फिर हम इधर पल मिला देंगे तो 2 और यह 7, 7, 2, 9 और इधर का 1, 10 यानि कि यह 10 हो गया और फिर यह 15, 45 को जोड़ेंगे तो 60 हो जाएगा यानि कि 60, 10 या यदि चोथे स्टेप में आपको अपना भभोग प्राफ्त हो जाता है तो समझ लीजिए यह आपका जोड़ना सार्तव है यह सही है तिक तो हमारा भभोग 60, 10 है यहां 60, 10 आ गया यानि कि हमने जो यह इसमें 15 12, 32 को जोड़ा इसमें 15, 32 को जोड़ा इसमें 15, 32 को जोड़ा जो यह बभोग प्राफ्त हुआ यानि कि यह प्रिक्रिया हमारा सही है तिक अब आपको इसमें मिलाना है कि इस चारों में से किसके अंडर में आपका भयात आता है तो आईए देख लेते हैं भयात क्या है हमारा भयात है 25-20 ठीक यानि कि 25 घटी 20 पल तो इसे हम नीचे चल करके मिला लेते हैं कि 25 घटी 20 पल किस चरण में आ रहा है देखिए ये आपके चरण का मान है यानि कि जिस नक्षत्र में लडगे का जन्म हुआ है उसके पूरे नक्षत्र के चारो चरणों का ये मान है पहले चरण का मान इतना जुतिये चरण का मान इतना तरतिये चरण का मान इतना चतूर्स चरण का मान इतना अब क्या है कि भयात क्या होता है जन्म नक्षत्र के बीत हुए समय को भयात करते हैं तो आपका भयात से अफ्राप्त हो जाएगा हमें कि किस चरण में लड़गे का जन्म हुआ है तो हमारा भयात है 25-20 तो देखिए 25-15 से अधिक होता है तो यानि कि प्रतम चरण में हुआ ही नहीं है और 25-20 है यानि कि दितिये चरण का मान 30 घटी है तो हमारा भयात 25 ही है यानि कि पहले चरण के बाद 15 के बाद और 30 के पहले यानि कि 25 है तो भाई 30 के पहले ही है यानि कि 15 घटी पर प्रतम चरण समात हो जा रहा है दितिये चरण चालू हो जा रहा है और दितिये चरण 30 घटी तकरह रहा है और हमारा भयात 25 ही है यानि कि दृतिये चरण में बच्चे का जन्म हुआ है तिक इस तरह से हम मिला लेंगे दृतिये चरण में बच्चे का जन्म हुआ है यदि यहां पर हमारा भयात 35 साथ रहता तो वहां दृतिये चरण के बाद 30 चरण में जन्म हुआ रहता यदि 35 रहता, तो 30 से अधिक है तो 55 से नीचे है और थाथ 30 पर द्वितिय चरण समाप्त हो जा रहा है तो द्वितिय के बाद यदि 35 रहता तो तर्दीय चरण में जन्म होता लेकिन यहाँ पर हमारा भायात 25 है इसलिए वह। द्वितिये चरण में जन्म हुआ है और धात जन्म नक्षत्र के द्वितिये चरण का चरणाक्षर देख लेंगे क्या है तो यहाँ पर देख लेते हैं जन्म नक्षत्र है मिर्ग सीर्स और इसका द्वितिये चरणाक्षर ये चारो चरणाक्षर है तो यह जितिये चरण का जो चरणाक्षर है वो है तो लड़के का जो रासी नाम होगा वह वो अक्षर से होगा लड़के का जो रासी नाम है वह वो अक्षर से होगा और वो अक्षर से हम यहाँ वो मेस नाम रख लिए तो लड़के का रासी नाम हो गया वो मेस इसी तरह से आ यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करके हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं और जनकारी को फैलाने के लिए इसे लोगों में सेयर कीजिए और यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर फिल आइकन को दबारा नव गुलिए इससे आपको हमार आने वाले वीडियोज की जनकारी प्राप्त होते रहेंगी इतने समय हमारे साथ जुड़े राने के लिए इतनी अच्छी जनकारी प्राप्त करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाब